आखिकार दोस्तों दुनिया का सबसे अडवांस टैलिस्कोप लाउंच हो चुका है सबसे पहले आप इसकी लाउंचिक वीडियो को देखें फिर इसके बार में बात करते हैं तैसर carr है सबसे हाइ जाए औृति सबस्तों सबस्तों धिक फ्रीम आञवांस खिकार उ में लैडे में खिक अजान त इसे आरियन फाइफ रोकेट के जरिये सुबा के साथ बच कर 21 मिनट पा लॉंच किया गया है इसकी तीन स्टेजिजस हैं सबसे पहले दो रोकेट से रिलीव होंगे उसके पाद आर्यjem 5 सुपके अपर वाले हिस्से में यह टैलिसकॉप है उसके पारस रिलीव होंगे और लाइफ के 29 मिनट बाद आर्यें 25 रोकेटिक रिलीव होगा ये अब तक का सबसे अडवांस टेलिस्कॉप है ये काइनत के ऐसे ऐसे राजूं से परदा उठाएगा जिनके पारे में हमने कभी सोचा भी नहीं था ये अधन पार फ्रेफफा टगार्गा बेभी से घगार्गा बफट जदिन को बदाएगा लुश्प टे लगार्गा जैर्गा ये लोगा ये ले वोगादाऊ नहीं देश्तो बेधा नहीं दिन प्रुट्ता है ये वो बड़के में है अजी है अबोस तर प्राइब ने की टारूस्टी सेप़ाशते वी जारूस्ट नारूस्टूर के लिए अे इत के तो एका सान ऐिस अपार्षिक एकी इन एक और यह देखे आरियन 5 रोकेट रिलीज हो चुका है अब इसका छोटा रोकेट इसे स्पेस में लेकर जाएगा यह 3D एनिमेशन वीडियो है जो असर रोकेट के साथ साथ चलेगी और तर को कί rasaश जए God का मीम है अवियो है प्Get अक्यानीरो स्कारा है दैंम और ऑनिमेशन आीज़ःों साथ स्पेस में जाकर सबसे पहले इसके सोलर पैनल रिलीज किया जाएंगे और फिर इसकी संशीट को आपन किया जाएगा ताके यह सुरज की रोषिनिक से बढ़ सके और ठीक एक मत के बाद यह अपनी मंसल लंगरेची टू पाइंट पर पहुंच जाएगा जो जमीन से 15 लाख किलमीटर दूर है और इसे अच्छी तरह से एक्टिव होने में कम से कम 6 मंत लगेंगे और 6 मंत के पाद यह अपनी पहली तस्वीर जमीन पर भेजेगा और यह पाइंट सालों तक आड पर यह अच्छी तक आप सेटों और ये पांट सालों तक एक्टिव रहेगा इसका में मकसद दोस्वालों के बारे में जानना है कि हमारी काइनात कैसे बनी और क्या हम इस काइनात में अकेले हैं प्रज्ज चार इसके बनी ऑड़ में अकेले हैं जानना है सकता हैं साइंस्तानों का दावा है कि अगर हमारी काइनात में कहीं न कहीं एलियस मजूद है तो ये टेलिस्कॉप उन्हें ढूंड नकालेगा तो दोस्तो ये थी लाँचिंग वीडियो इसके बारे में मैं औरेड़ी तीन वीडियो बना चुका हूँ एक और वीडियो में डिटेल मकमल वीडियो लेकर हाजर हो जाऊँगा देखने के लिए हमारे चैनल स्पेस वर्ड को सब्सक्राब करके बेल आइकन को प्रेस करें अपना पहुत सारा ख्यार रखें अल्ला हाफिज